हेलो मेरे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आप सभी का स्वागत करता हूं इंडिया के number one study channel wifistudy पर, पार्ट ऑफ Unacademy. जैसा कि आप सभी को पता है कि डेली ग्यारह बजे आप लोगों के लिए एक शानदार क्लास आती है। यहाँ पर हम कर रहे हैं number system को कवर। आज हम सीखेंगे डिजिट इंटरचेंज के प्रश्न और करेंगे उनके क्वेश्चंस और वही पूरा कंसेप्ट सीखने वाले हैं। तो वीडियो को आप शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों तक, अपने प्यारे भाइयों और बहनों तक। मैं चाहूंगा कि आप एक बेहतरीन क्लास की शुरुआत में सबसे पहले अपने पेन और कॉपी अपने साथ में ले लें, क्योंकि जो भी मैं चीजें लिखाऊंगा, जो भी मैं सिखाऊंगा, वो सब ज्यादा महत्वपूर्ण आपके लिए होने वाला है। तो very good morning to all of you. Number system हमारा चल रहा है। आप ये सोचते होंगे कि ये चैप्टर बहुत छोटा है, नहीं, ये चैप्टर इतना ही बड़ा है जितना मैं आपको करा रहा हूं, लेकिन मैं थोड़ा क्लैरिटी के साथ करा रहा हूं तो आपको बड़ा अच्छा लगेगा। बस आराम से पढ़ते जाइए आप। Unacademy पर अगर आप मेरे साथ नहीं जुड़े हो तो Unacademy प्लस पर आज ही जुड़िए। चौबीस मंथ का सब्सक्रिप्शन लेकर ssc एग्जाम कैटेगरी में आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। Sahil ten as a code आपको लगा देना है। अब जैसी साहिल टेन लगाओगे, अप्लाई करके डिस्काउंट आपको मिलेगा और आ, सभी के सभी, हाँ ठीक है, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। और साहिल टेन लगाकर आपको टेन परसेंट का ऑफ मिलने वाला है। मेरे साथ आप जब कोड यूज करेंगे तो आप जुड़ जाएंगे, ठीक है। हाँ, नौ बजे वाली क्लास डेली Unacademy पर होती है, बिना किसी दिक्कत के, आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। सुबह नौ बजे और दोपहर तीन बजे जरूर जुड़े, वो मैं बताऊंगा। ये लास्ट है, आज बीस तारीख है, आज बीस तारीख का आज आपका लास्ट ऑफर है। अगर आप ssc और BANK में सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं या ना, नहीं लिया है अभी तक, तो आप ले सकते हैं साहिल टेन कोड लगा, ठीक है। चलिए, कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए सुबह मेरे साथ आप जुड़ते हैं नौ बजे, तो मैं अलजेब्रा आपको पढ़ाता हूं टॉपिक वाइज सेशन में सुबह नौ बजे। बहुत अच्छा रिवीजन चल रहा है। अच्छा तब लगेगा जब आप खुद करोगे मेरे साथ में मिलकर, अच्छा मजा तब आएगा, आपको फील आएगा। तीन बजे आपका कैच the math होता है रेगुलर बेसिस पर, आप three P M catch the math लगाइए मेरे साथ में मिलकर। सुबह नौ बजे topic wise P Y Q, ग्यारह बजे टारगेट the math, साढ़े बारह बजे प्रीवियस ईयर पेपर, दो बजे फाउंडेशन और तीन बजे कैच the math होगा। तो साढ़े बारह बजे ये होने वाला है। और हाँ, शनिवार को मैंने बोला था ना, मैंने प्लान कर लिया है, तो शनिवार को मैंने ग्यारह बजे का प्लान कर लिया है, सुबह ग्यारह बजे का math का प्रीवियस ईयर पेपर कराऊंगा सीबीटी टू के लिए। जो पिछले पिछले जब सत्र में लगा था सीबीटी टू, वही वाला मैं आपको कराने वाला हूं पेपर। शनिवार की सुबह ग्यारह बजे तैयार रहना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होंगे और आप लगातार आप उनको करते जाएंगे, ठीक है। और आज वैना मतलब आज आपके सामने मैं ट्रिग्नोमेट्री वाली क्लास आज शाम को पांच बजे लूंगा। ये बात क्लियर है भाई? कोई दिक्कत तो नहीं है यहां तक? सर कोई दिक्कत नहीं है, आ जाओ आप। चलिए चलिए आइए, साउंड कम है, साउंड कैसे कम हो सकता है भाई, साउंड तो ओके है। आ जाइए। कल फ्राइडे मेला भी है, हाँ फ्राइडे की भी मैंने प्लानिंग कर ली है, कल फ्राइडे है तो फ्राइडे की भी प्लानिंग हो चुकी है। फ्राइडे की क्या प्लानिंग है वह मैं आपको बता देना चाहता हूं। देखिए चार वीडियो मैं आपके लिए प्लान करता हूं हर फ्राइडे को, छोटी छोटी चार वीडियो, शाम को पांच बजे, साढ़े पांच बजे, छह बजे और साढ़े छह बजे, ये चार वीडियो आप लोगों के लिए आती है शाम को, ठीक है। आ जाइए। ठीक है, ये चार वीडियो आपके लिए आती है, इनमें क्या क्या होने वाला है वो मुझे बताएंगे। मैंने टॉपिक डिसाइड कर लिए हैं, आपको काफी कुछ सीखने को मिलेगा, आप देखना। आ, वो टॉपिक टॉपिक कुछ इस तरह से है, देखिए एल सी एम एच सी एफ, ठीक है, एल सी एम एच सी एफ के जितने भी अच्छे क्वेश्चंस हैं वो सारे कराने वाला हूं पांच बजे में, बढ़िया क्वेश्चंस जो पेपर में आते हैं और बिल्कुल मजा आ जाएगा आपको इस सेशन में। साढ़े पांच बजे unit conversion, centimetre, metre, M M, kilometre, इस तरह की जितनी भी लीटर को मीटर क्यूब में कैसे बदलते हैं, इस तरह की जितनी भी यूनिट वाले क्वेश्चंस होते हैं ना, जो आपको लगता होगा सर ये क्या टॉपिक है, लेकिन ये टॉपिक बहुत जरूरी है, आप लोगों को पता होना चाहिए। तो छोटी सी वीडियो में हम इसको पूरा निपटाएंगे, दस मिनट में निपटा देंगे, ठीक है। चलिए, और छह बजे हम करेंगे सक्सेसिव डिस्काउंट, जो होता है ना क्रमिक बट्टे वाले क्वेश्चन होते हैं कि किस डिस्काउंट पर बेचा जा रहा है, कौन सा दुकानदार सही है, कौन सा ग्राहक के लिए सही रहेगा, वो करने वाले हैं। और साढ़े छह बजे हम करने वाले हैं डाइस, कॉइन और कार्ड वाले प्रश्न। साढ़े छह बजे जो प्रोबेबिलिटी के अंदर आते हैं, डाइस, कॉइन और कार्ड वाले प्रश्न हम करने वाले हैं, ठीक है। फॉर्मूला रिवीजन हम करेंगे Unacademy पर, ठीक है, वो मैं बताऊंगा आपको कब से स्टार्ट कर रहे हैं अपन, ठीक है ना। तो ये कल होंगी फ्राइडे को, पांच, साढ़े पांच, छह, साढ़े छह, दस दस मिनट की ये वीडियो आएंगी छोटे छोटे पार्ट्स में, ठीक है। अब आइए स्टार्ट करते हैं चीजों को बिना किसी देरी के। आपको मैं कहूं कि आप दो अंकों की किसी संख्या को लिखेंगे, आपको मैं कहूं कि आप दो अंकों की संख्या को लिखेंगे, तो दो अंकों की संख्या यानी कि मेरा जो टू डिजिट नंबर है वह क्या है? तो अगर आप टू डिजिट नंबर की बात कर रहे हैं, अगर आप टू डिजिट नंबर की बात कर रहे हैं तो टू डिजिट नंबर आपका एक्स और वाई है। आप कोई भी ऐसे लिखते हैं, आप इसको हम्म एक ही बच्चे को लग रहा है बस साउंड है ना, बाकी सब ओके है ना साउंड, ये आप मुझे बता दें। आप पढ़ाई पर ध्यान दें भाई, है ना, क्योंकि इन चीजों में लगे रहोगे आप। चलिए, तो मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर आप दो अंकों की कोई संख्या लिखते हो तो ये आपकी दो अंकों की संख्या का रिप्रेजेंटेशन नहीं है, ये तो दोनों क्या है आपके अंक हैं, एक्स व वाई, तो ये अंक हैं, ये तो आपके क्या है एक डिजिट है। जहां पर आप क्या कहते हो, जहां पर आप y को आप कहते हो आपका यूनिट डिजिट, x को आप कहते हो आपका टेंथ डिजिट। अच्छा, ये बात है, सही बात है ना? हाँ, लेकिन ये अंक है, इनको लिखा ऐसे जा रहा है एक्स वाई, तो संख्या कैसे बनेगी? तो आपको बोला जाएगा कि इस संख्या का सही रूपांतरण ये है कि टेन एक्स प्लस वाई लिखो, यह आपकी संख्या कहलाएगी। यानी कि अगर आपसे कोई दो अंकों की संख्या लिखने को बोले, ठीक है, हाँ, अगर कोई आपसे दो अंकों की संख्या लिखने को बोले तो आप एक्स वाई ना लिखो, आप उसको ऐसे लिखो, वो सही रिप्रेजेंटेशन है। अब जैसे कि मैं एग्जांपल ले लेता हूं, मैंने लिखना है पैंतालीस, अगर ये पैंतालीस आपकी संख्या है क्या? नहीं। अगर आप इसको पूछे देगा कोई आपसे तो आप इसको ढंग से लिखोगे तो तरीका यही है लिखने का, चालीस प्लस पांच टेन एक्स प्लस वाई, ये आपका इकाई अंक होता है, ये आप भलीभांति जानते हैं, इसमें कोई दोहरा है नहीं है। और ये आपका दहाई अंक होता है, यानी कि ये क्या हो गया, टेंस डिजिट हो गया, और ये आपका यूनिट डिजिट हो गया।
तो संख्या को लिखा ऐसे जाता है। तो पहले तो ये क्लैरिटी आप अपने दिमाग में लेकर आएंगे कि भाई लिखा कैसे जाता है। सर ऐसा क्यों? क्योंकि प्रश्न बनते हैं ऐसी चीज पर ही है, ठीक है। अगर मैं आपसे बोलता हूं कि आप कोई तीन अंकों की संख्या को लिख के बताओ, थ्री डिजिट नंबर आप लिख के बताओ, तो थ्री डिजिट नंबर आप लिखने में तो रिप्रेजेंटेशन तो ऐसे एक्स वाई जेड हो जाएगा, लेकिन इसको सही तरह से लिखो। आप कैसे लिखोगे बताओ, इकाई दहाई मानकर। तो आप ये क्या लिखेंगे सर, देखिए आप ये लिखेंगे hundred x plus ten y plus z. ये आपका क्या होगा, कोई भी तीन अंकों की संख्या को लिखने का तरीका होगा, hundred x plus ten y plus z. अब सर इससे क्वेश्चन कैसे बन रहे हैं, देखिए आपसे ये बोला जाता है कि दो डिजिट की कोई संख्या आपने ले ली, टू डिजिट नंबर लिखा गया ये चीज है ना, two digit number x y मैंने मान लिया, लिखा है। अब मैं आपको एक चीज बीच में एक टर्म बोल देता हूं, डिजिट इंटरचेंज, अंकों को पलटने पर, अंकों को पलटने पर, ठीक है, तो आपकी संख्या क्या बन जाएगी बताइए। जैसे ही आप डिजिट इंटरचेंज करोगे तो आपकी संख्या क्या बन जाएगी? तो आप ये कहेंगे गुरुजी अगर बोला जा रहा है कि दो अंकों की संख्या है, बोला जा रहा है कि दो अंकों की संख्या है, आप अगर डिजिट पलट दोगे तो वह जो संख्या होगी वो वाई एक्स हो जाएगी, लेकिन ये तो आपने अपना संख्या संख्या को पलटा है, एक्चुअल में क्या प्रोसेस रहेगा इसके पीछे, यानी कि टेन एक्स प्लस वाई को अगर आप आफ्टर डिजिट इंटरचेंज लिखते हो तो आप इसे क्या लिखोगे, टेन वाई प्लस एक्स लिखोगे।
किसी को कोई प्रॉब्लम है क्या? अंकों को पलट दिया, अंकों को पलट देने पर संख्या भी पलट गई, संख्या भी पलट गई, यानी कि संख्या को लिखा वैसे जाएगा। ये बात आपको समझ में आ रही है? तो आपसे मैं ये कह सकता हूं क्या कि ये भाई साहब आपकी ओरिजिनल नंबर है, इसको हिंदी में बोलते हैं मूल संख्या, ठीक है, और ये आपकी क्या है जो कि फॉर्म हुई है ना नई संख्या, अंकों को पलटने पर जो बनी है नई संख्या। अक्सर क्वेश्चन क्या बनता है कि अंकों को पलटने पर, हाँ ठीक है, अंकों को पलटने पर संख्या ये बन गई, नई संख्या ये बन गई। मैं ये बोलता हूं कि जो नई संख्या है आपकी मूल संख्या से कितना ज्यादा होगी। अगर ऐसा बोला जाए कि नई संख्या यानी कि आपका जो न्यू नंबर है जो बनकर निकला है ओरिजिनल नंबर से क्या अंतर दिखाएगा, मतलब आपको ये समझ में आना चाहिए। इस इक्वेशन को लिखने के बाद में हम ये कह सकते हैं कि अंकों को पलटने पर जो नई संख्या बन रही है वह ओरिजिनल नंबर से बड़ी है, ठीक है। तो कितनी बड़ी है, माइनस बीच में लगाया हुआ है तो आपको यहां डिफरेंस बताना है कितनी बड़ी है। तो आप ये मुझसे कह सकते हो कि सर ऐसी बात है, जब आप इसको बड़ा बोल रहे हो तो आपको यहां इसमें से ओरिजिनल नंबर को घटा देने में कोई संकोच नहीं होना चाहिए, नहीं है। जब मैंने इसमें से इसको घटाया ना तो इक्वेशन क्या बन के निकल कर आ रही है वो आप मुझे बताओ पहले, क्योंकि अब यहां से केस बन, बनना शुरू होंगे आपके, ठीक है। तो आपकी जो इक्वेशन निकल कर आ रही है वो क्या निकल कर आ रही है दोस्तों, ये आ रही है nine y minus nine x, यानी कि आपकी नई संख्या अगर बड़ी है, ये केस क्या है, ये वो वाला केस है जब नई संख्या बड़ी है मूल संख्या से, तो जो इनका अंतर है, ये जो इनका डिफरेंस है वह हमेशा नौ का मल्टीपल तो होगा ही होगा, लेकिन ध्यान रहे अगर वो संख्या बड़ी है तो दहाई का मतलब जो अपने पास अंक है ना y बड़ा होगा, ऑब्वियस सी बात है, वो तो कॉमन सेंस है, मैंने आपको प्रूफ भी करके दिखा दिया, y minus x होगा। अगर मैं इसी क्वेश्चन को ऐसे बोल देता हूं कि हमारी ओरिजिनल नंबर बड़ी है और अंकों को पलटने पर वो संख्या छोटी हो जाती है नई वाली, तो जो अंतर आएगा वो क्या आएगा, nine times of x minus y आएगा। दोनों का अंतर लिख लो डियर स्टूडेंट, और दोनों को समझ लो अच्छे से, क्योंकि क्या होता है कि जब आप डायरेक्ट इक्वेशन बनाओगे ना तो फिर आपको प्रॉब्लम अब नहीं आएगी। कारण क्या है, क्योंकि अब मैं ये क्लैरिफाई कर रहा हूं आपके सामने, इस चीज को मैं बता रहा हूं ना, क्योंकि ओरिजिनल नंबर है और ओरिजिनल नंबर बड़ा है नए नंबर से, तो आपका x minus Y होगा, होगा नाइन का मल्टीपल ही होगा, वो नाइन का मल्टीपल ही। और अगर ओरिजिनल नया नंबर बड़ा है तो आपका y minus x होगा, होगा वो नाइन का मल्टीपल ही। यानी कि अगर मैं बोलूं कि किसी भी संख्या के डिजिट इंटरचेंज पर बनने के, डिजिट इंटरचेंज होने के बाद बनने वाली संख्या, दो अंकों की संख्या के अंकों को पलटने पर बनने वाली संख्या के अंतर किसका गुणज होता है, बताओ किसका गुणज होता है? वो हमेशा नौ का मल्टीपल होता है, हमेशा। तो पहला क्वेश्चन ये बन गया आपका, ठीक है। ये तो हो गया डिफरेंस वाला केस, पलटने पर डिफरेंस जोड़, समझ रहे हो ना। अच्छा सर, अगर मान लीजिए अगर हम सम पूछे तो, सम मतलब ओरिजिनल नंबर और नई नंबर का योग पूछे तो डिजिट इंटरचेंज करने पर, तो वह किसका गुणज होगा, करके बताओ आप, लिखो आप ओरिजिनल नंबर, ठीक है। तो क्या हम ये कह सकते हैं क्या कि सर ऐसी बात है कि यहां पर ये होगा ग्यारह का मल्टीपल, और वो भी योग के साथ में, सम के साथ में आएगा, और यहां ओरिजिनल पहले लिख देंगे, नया बाद में लिख देंगे, या नया पहले लिख देंगे ओरिजिनल बाद में लिख देंगे, फर्क पड़ेगा क्या? कोई फर्क नहीं पड़ता, प्लस में कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत है तो डिफरेंस में केवल, प्लस में कोई दिक्कत नहीं है। बस अगर आपसे पूछ ले कि अंकों को पलटने पर बनने वाली नई संख्या, दोनों संख्याओं का जो योग होगा वो हमेशा किसका गुणज होगा, हमेशा की बात है वो ग्यारह का गुणज होगा, ऑलवेज। ठीक है भाई, समझ में आ गई बात? आ जाओ अब मेरे क्वेश्चंस पे आ जाइए। अब अब क्वेश्चंस की बात करता हूं और क्वेश्चन की भाषा को आप बस तवज्जो दे देना थोड़ी सी। मैंने लिखा यहां टू डिजिट नंबर जिसके डिजिट इंटरचेंज करने पर संख्या छत्तीस कम हो जाती है, छत्तीस कम हो जाती है, तो ऐसी कितनी संख्याएं पॉसिबल हैं, ऐसे कितनी नंबर्स पॉसिबल हैं? पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन, टू डिजिट नंबर के डिजिट इंटरचेंज के बाद टू डिजिट नंबर के डिजिट इंटरचेंज करने पर नई संख्या, नई दो अंकों की संख्या छत्तीस कम हो जाती है, तो कितनी संख्या संभव है? How many number will be possible? दोनों क्वेश्चन में कोई डिफरेंस है क्या? अगर है तो क्या है, ये भी बताएंगे और आंसर क्या होगा। आ जाओ सर, आप जैसा कि बोल रहे हो कि अंकों को पलट दिया और संख्या छत्तीस कम हो जाती है, यानी कि कहने का मतलब ये है कि एक संख्या टेन एक्स प्लस वाई थी, आपने अंकों को पलट दिया तो जो आपकी जो संख्या है वो टेन वाई माइनस एक्स हो गई। जो अंतर आ रहा है छत्तीस कमी तो हो रही है, ये जो नई संख्या है पहले से छत्तीस कम है, यानी कि नई पुरानी संख्या बड़ी है, और यहां से जो अंतर निकल कर आ रहा है वो अपने आप आपको मैंने बताया था कि नाइन एक्स माइनस वाई बराबर छत्तीस और एक्स माइनस वाई बराबर आ गया आपका चार।
आ जाइए। यानी कि सर यहां जो आपने संख्या मानी थी ओरिजिनल नंबर, ओरिजिनल नंबर आपका क्या था, एक्स वाई था। यहां आपको संबंध पता लग गया कि x minus Y बराबर चार होना चाहिए, तो कितनी संख्याएं संभव हैं सर? आप शुरू करो। अब मैं ये कह सकता हूं आपसे, मैं ये कह सकता हूं कि यहां नौ ले लूं और यहां आपका पांच ले लूं। बोलिए भाई, नौ से शुरू कर सकता हूं मैं, दस से शुरू कर सकता हूं क्या? पहली बात तो सर कोई भी अंक आप ऐसा नहीं लोगे दो दस चला जाए ग्यारह, क्योंकि दो अंकों का तो वो खुद ही हो जाएगा। तो x और y आप यूनिट यूनिट में ले सकते हो सर, ये बात क्लियर है? अच्छी बात है। मैं आगे देखता हूं, आठ में से चार गए तो चार, वेरी गुड, ठीक है। मैं ये कह सकता हूं सात में से तीन गए तो बहुत बढ़िया ये तो। मैं ये कह सकता हूं छह में से दो गया तो ये भी सही है। मैं ये कह सकता हूं क्या पांच पांच में से एक गया तो ये भी ठीक है। मैं ये कह सकता हूं क्या चार में से जीरो गया तो ये भी ठीक है। भाई आंसर तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और कुछ और तो कहां बनेगा सर? भाई आप ये नहीं कर सकते अभी आप कि भाई उनसठ मान लो, नहीं, x बड़ा होना चाहिए आपका, ये कंफर्म है। तो कितने पेयर पॉसिबल हैं? एक दो तीन चार पांच छह। यहां पर भी आपका क्या रहेगा, सेम रहेगा उत्तर या नहीं रहेगा बताओ? पेयर तो सेम ही बनेंगे, ऊपर वाली कंडीशन और नीचे वाली कंडीशन में पेयर सेम बनेंगे। हाँ बहुत बढ़िया। तो मैं यहां आंसर देता हूं, यहां मैं आंसर दे रहा हूं, आंसर मेरा यहां पर होगा छह पेयर, मतलब छह संख्याएं पॉसिबल है। और यहां मैं सेम ही क्वेश्चन में आंसर दे रहा हूं पांच पेयर, यानी कि ऐसी पांच संख्याएं संभव हैं। अब बताइए आपको सारी चीजों का जवाब मिलेगा। सर ऐसा क्या हो गया, ऊपर वाले प्रश्न में और नीचे वाले प्रश्न में फर्क क्या है, आप कहना क्या चाहते हो? मैंने कहा फर्क दिखेगा आप अगर लैंग्वेज को अच्छे से पढ़ोगे। ये बोल रहा है कि कोई दो अंकों की संख्या है, अंकों को पलट दो, वह छत्तीस कम हो रही है, संख्या छत्तीस कम हो रही है। आपसे ये नहीं बोला जा रहा कि संख्या दो अंकों की बन रही है, ऐसा नहीं बोला जा रहा है। तो आप ये वाला केस भी इंक्लूड करोगे लैंग्वेज। और इस वाले में देखो क्या बोला गया है कि इंटरचेंज करने पर नई दो अंकों की संख्या छत्तीस कम हो जाती है। तो जो नई संख्या बन रही है, जैसे कि अभी मैंने लिया चार जीरो वाला केस, अब जीरो चार बन गया, तो क्या ये दो अंकों की बन रही है कि नहीं? ये नहीं है, ये दो अंकों की संख्या नहीं है। संख्या ही बननी चाहिए, नंबर ही बनना चाहिए। क्या दो अंकों का बन रहा है? नहीं है। तो यहां वो जीरो चार वाला केस नहीं आएगा, इसलिए इसका उत्तर पांच आया, इसलिए उसका उत्तर छह आया। क्लियर है? हाँ, तो यहां नहीं लेंगे, यहां लेंगे। दोनों की लैंग्वेज समझ में आनी चाहिए और दोनों की भाषाओं का उपयोग समझ में आनी चाहिए, ठीक है? क्योंकि यहां दो अंकों की संख्या ही बना रहा है वो, हमें दो अंकों की संख्या ये देगा ही नहीं जीरो चार, तो इसलिए हम इसको ओवररूल्ड कर देंगे। यहां पांच पेयर हो गए, वहां छह पेयर हो गया, ये केस है इसका। <coughs> समझ में आ गई बात? आ जाओ, लैंग्वेज का फर्क है बस, है ना। अगला क्वेश्चन देखिए आप कैसे बनता होगा। <coughs> आप ये जानते हैं कि दो डिजिट की संख्या है, टू डिजिट नंबर के डिजिट इंटरचेंज पर बनी दो अंकों की संख्या चौवन अधिक है मूल संख्या से। दो अंकों की संख्या मूल संख्या से, मूल मतलब ओरिजिनल नंबर से, ओरिजिनल नंबर से चौवन अधिक है, तो दो अंकों की कितनी संख्याएं संभव हैं और कौन कौन सी हैं बताइए।
तो आप क्या कहेंगे गुरुजी? सर ऐसी बात है, दो अंकों की संख्या को बदल रहे हो और इंटरचेंज करने पर बनी संख्या मूल संख्या से ज्यादा है, यानी कि नाइन गुणा वाई माइनस एक्स कर सकता हूं डायरेक्टली मैं, ये चीज मैं डायरेक्टली लिख सकता हूं क्या? आपको हमेशा याद रखना है कि प्रश्न में अधिक या कम लिखा होगा तो वह अंतर बताएगा, तो इसलिए मैंने डिफरेंस वाला केस ले लिया। आप में से किसी को कोई आपत्ति या संकट या समस्या तो नहीं है मेरे दोस्तों? होना नहीं चाहिए, समझ रहे हो मेरी बात? हाँ भाई साहब। तो nine into y minus x बराबर अगर आपने चौवन कर दिया, क्योंकि y बड़ा है, यहां आपकी जो नई संख्या बन रही है दो अंकों की वो बड़ी है, तो y minus x वाला जो केस आ गया वो छह के बराबर आ गया। अब आपको तसल्ली से रखनी है वैल्यू, आप यहां मैक्सिमम लेकर चलो तो आप मैक्सिमम यहां नौ ले सकते हो, नौ ले सकते हो तो यहां आप तीन ले सकते हो, यहां अगर आप आठ ले रहे हो तो यहां आप केवल दो ले सकते हो, यहां अगर आप सात ले रहे हो तो यहां एक ले सकते हो, यहां अगर आप छह ले रहे हो तो यहां जीरो नहीं ले सकते आप, क्योंकि हमें दो अंकों की संख्या चाहिए। तो केवल और केवल ऐसी तीन संख्याएं संभव हैं, वो कौन कौन सी हैं? तिरानवे, बयासी, इक्यासी। आप मुझे बताइए क्या ये जो नंबर मैंने ली है, क्या ये मेरी ओरिजिनल नंबर है क्या? नहीं, ये तो क्या है, ये तो नई संख्याएं हैं सारी, तो इनकी ओरिजिनल नंबर क्या होगी? उनतालीस, ओरिजिनल नंबर क्या होगी? अट्ठाईस, ओरिजिनल नंबर क्या होगी? सेवेंटी वन। और डिजिट इंटरचेंज के बाद ऐसी संख्या बन रही है जिनका योग, मतलब जो चौवन ज्यादा है, देख लो आप क्या हो रहा है, चौवन ज्यादा है। आई बात समझ में? चलिए, तो ओरिजिनल नंबर है आपकी ये वाली। तो अगर क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे कि जो तीन दो अंकों की कितनी संख्याएं संभव है, तो आप ये कहोगे ऐसी तीन संख्याएं संभव है, तो उन सभी ओरिजिनल नंबर का योग बोलो तो आपको इसका सम भी पूछ सकता है। तो आप इनका सम मत देकर आ जाना, क्योंकि ये तो बनी हुई है, ये फॉर्मेशन वाली नई संख्याएं हैं, ये आप ध्यान रखना इन चीजों का। क्लियर है?
सर सिक्स जीरो भी होगा। करम विकास, करम विकास अभी मैंने समझा दिया है आपको, मैं बार बार एक चीज को रिपीट नहीं करूंगा मैं कि तुम्हें छह जीरो बताऊं कि क्यों नहीं हुआ। अगर आप क्लास में मौजूद हो तो शुरू से सुना सुना करो, पहले ही इस चीज का क्लैरिफिकेशन दे दिया गया है मेरी तरफ से, ठीक है। क्लैरिफिकेशन के सामने आप यहां मौजूद हैं तो आपको पता रहेगा कि क्यों इसको ले जा, लिया जाता है और क्यों नहीं लिया जाता है, बार बार नहीं बताया जाएगा, ठीक है। चलिए, ओरिजिनल ये वाली है ना, ऑब्वियस सी बात है, वो तो छोटी संख्या तो नहीं, ओरिजिनल नंबर छोटी तो है, तभी तो देखो चौवन ज्यादा हो जाती है डिजिट इंटरचेंज करने पर, देख लो ज्यादा हो रहा है। तो क्या आप एक चीज नोटिस कर रहे हो क्या कि अगर गुरुजी हमें अगर कोई अंकों का अंतर पता लग जाए, अंकों का अंतर पता लग जाए तो हम दो मिनट में संख्या निकाल सकते हैं। सही बात है। और क्या भाई, आपको अगर अंकों का अंतर मैं बता दूं तो आप दो मिनट में नौ का गुणा कर दोगे और आप तुरंत बता दोगे कि डिजिट इंटरचेंज पर क्या हो जाएगा। जैसे कि मैं आपसे बोलता हूं कि अंकों का अंतर तीन है, अंकों का अंतर क्या है, तीन है, तो आप आपके सामने संख्याओं का अंतर कितना हो जाएगा, सत्ताईस हमेशा, क्योंकि आपको अब पता लग गया ना कि वो नाइन के मल्टीपल में चलता है। तो जब अंकों का अंतर मैंने बोल ही दिया आपसे कि अंकों का अंतर तीन है, तो आप संख्याओं को जब चेंज करोगे तो वो सत्ताईस का अंतर आएगा अपने आप ही, वो नाइन के मल्टीपल में चलता है हमेशा। अभी मैंने बताया पूरा का पूरा, हमेशा अब आप दिमाग में रखोगे आप इस चीज को, अब कोई दिक्कत भी नहीं आएगी आपको। बोले सर ठीक है चलो अच्छा लगा। मैं आपसे एक चीज पूछना चाहता हूं, जैसे कि मेरे पास सबसे बड़ी संख्या मैंने दो अंकों की ले ली निन्यानवे, इसके अंकों को अगर मैं पलट रहा हूं, बात हम डिजिट इंटरचेंज पर कर रहे हैं तो आप प्लीज ध्यान सामने रखें, बात हम डिजिट इंटरचेंज पर कर रहे हैं और दो अंकों पर ही कर रहे हैं अभी तो, ठीक है ठीक है। ध्यान रखना कि इकाई अंक क्या होता है, दहाई अंक क्या होता है, क्योंकि मेजर चीज है वो, ठीक है। आइए, तो डिजिट इंटरचेंज करोगे तो यहां निन्यानवे आ रहा है, तो आपका अधिकतम अंतर कितना आ सकता है ये मैं पूछूंगा आपसे, डिफरेंस। तो जब आप निन्यानवे ले रहे हो, आपने डिजिट को इंटरचेंज कर दिया तो निन्यानवे आया, तो डिफरेंस क्या होगा। आपने एक संख्या ले ली अट्ठानवे, आपने अंकों को पलटा नवासी बना दिया, तो यहां अंतर कितना आ जाएगा। जब अंकों का अंतर एक है तो संख्याओं का अंतर नौ होगा, यहां जीरो होगा।
मैंने सत्तानवे ले लिया तो सत्तानवे लेते ही कितना होगा उन्यासी, यहां अंकों का गैप कितना आ रहा है दो, तो वैसे होगा अठारह। भाई अब घटा के मत देखो आप, आपको अब पता है कि अगर आप डिजिट इंटरचेंज वाला कंसेप्ट लगा रहे हो तो डिजिट इंटरचेंज होने के बाद संख्याओं का अंतर नौ का गुणज होता है, तो अंकों का अंतर अगर दो है तो अठारह आ गया तुरंत, कुछ नहीं करना आपको। अरे वाह यार, यानी कि अगर मैं बात करूं छियानवे तो आगे उनहत्तर, तो अंतर कितना आ रहा है तीन का, तो नौ तिया सत्ताईस आ रहा है अंतर। आगे मैं गया पचानवे, यहां अंतर गैप कितना आया उनसठ, तो यहां कितना आ रहा है चार का, तो नौ चौके छत्तीस का अंतर आ गया। ठीक है, इसी तरह से चौरानवे उनचास, अंतर कितना आ रहा है सर पांच का, तो पैंतालीस आ गया। इसी तरह से तिरानवे उनतालीस छह का, छह नाम चौवन आ गया। बानवे उनतीस सात नाम तिरसठ आ गया अंतर। देख रहे हो खुद खुद ही महसूस कर रहे हो। आगे इक्यानवे उन्नीस, तो यहां हम ये कह सकते हैं कि आठ नाम बहत्तर आ गया। चलिए अब आगे आप ले रहे हो क्या नब्बे और आप जीरो नाइन बना रहे हो, तो आपका जो गैप आ रहा है वो नौ नाम इक्यासी आ जाएगा। लेकिन मैंने आपसे बोला ना कि जो बात हो रही है वो दो डिजिट की संख्या पर हो रही है, कि दो डिजिट को पलटने पर आपकी दो डिजिट की संख्या बननी चाहिए। तो क्या आप वो वाला केस लोगे क्या? नहीं, इस वाले केस को मैं नहीं लूंगा क्योंकि दो अंकों की संख्या नहीं फॉर्म हो रही है, पहली चीज। और ये भाषा है, आप बिल्कुल ओपन खुला दिमाग चला के सोचो, जैसा लिखा होगा वैसा रिएक्ट करना है, हाँ, नहीं तो बात बिगड़ जाएगी। ठीक है, तो दो अंकों का बोला गया है तो वो नहीं लोगे। तो अगर आपसे प्रश्न पूछे कि यार अधिकतम अंतर कितना हो सकता है, दो अंकों की संख्याओं के बीच में अंकों को पलटने पर अधिकतम अंतर कितना आ सकता है, तो आपका आंसर होगा बहत्तर आ सकता है और न्यूनतम जीरो।
ऐसे ऐसे कॉन्सेप्ट हैं जिन पर यूपीएससी सी सेट में प्रश्न बना है, होता है एक सेकंड का, लेकिन पूरा प्रोसीजर आप समझ सकते हो उसके पीछे क्या है। अगर आप अच्छे से पढ़ रहे हो तो ये चीजें सब समझ में आएंगी, अगर आप नहीं पढ़ोगे तो ये गुड़ गोबर हो जाएगा। अब देखो कितनी क्लासिक चीज सीखी है आपने। चलिए ये क्लियर हो गया। तो अधिकतम अंतर क्या होगा, बहत्तर होगा, जो आपके सामने स्पष्ट है। इक्यासी नहीं हो सकता क्योंकि दो अंकों की संख्या नहीं बन रही है। हां, अगर ये बोल दे कि यार अंकों को पलटकर अधिकतम कितना कम हो सकता है तो आप इक्यासी आंसर दे सकते हो, वहां संख्या नहीं बोलेगा फिर वो। ठीक है, आगे चलते हैं। इसी क्वेश्चन पे सी सेट में एक प्रश्न आया था कि अगर आप टू डिजिट की कोई संख्या है उसका डिजिट इंटरचेंज कर रहे हो और अगली दो अंकों की संख्या बना रहे हो तो इनका मैक्सिमम रिमाइंडर क्या हो सकता है। ये जो मैं क्वेश्चन करा रहा हूं ना, ये डायरेक्टली आते हैं पेपर में। ठीक है, चलिए तो सर कॉन्सेप्ट क्या है? कॉन्सेप्ट वही है, निन्यानवे से शुरू करोगे, निन्यानवे बनेगा तो रिमाइंडर क्या आएगा। रिमाइंडर क्या करना है आपको पता है, बड़ी संख्या में छोटी संख्या से भाग करके देखना है। अट्ठानवे आ गया, नवासी आ गया, तो रिमाइंडर क्या हो जाएगा? तो यहां से शेषफल लिख रहा हूं अब आप मैं आपको, है ना, यहां रिमाइंडर जीरो आएगा। नवासी अट्ठानवे में अगर आप नवासी का डिवाइड कर रहे हो तो यहां से जो रिमाइंडर आ रहा है वो आ जाएगा नौ। सत्तानवे से लेकर उन्यासी का अगर आप डिवाइड कर रहे हो तो यहां जो रिमाइंडर आ जाएगा सत्तानवे अपॉन उन्यासी, ये कितना हो जाएगा अठारह, क्योंकि एक बार भाग जा रहा है तो जो बच रहा है वो शेषफल ही है। एक बच्चा कह रहा है, देखो देखो अमित श्रीवास ने एक प्रश्न पूछा है और उस प्रश्न को आप ध्यान से सुनेंगे क्योंकि बहुत दिमाग लगाया है इसने, मतलब करीबन उनतालीस मिनट इस लेक्चर को हो गए और उनतालीस मिनट सोचने के बाद में उसने एक प्रश्न पूछा है, उसका जवाब आप सब लोग दीजिएगा। अगर पैंतीस का डिफरेंस हो तब क्या करेंगे? नौ का मल्टीपल ही नहीं है।
उसने पूछा है कि अगर पैंतीस का डिफरेंस हो अंकों को पलटने पर तब क्या करेंगे, नौ का डिफरेंस ही नहीं है। तो अमित मेरा एक ही प्रश्न है, ऐसी संख्या तो बता दो, एक एक ऐसी संख्या तो बता दो जो नौ का गुणज ना हो अंतर जिसका। भाई यार संख्या सिखा रहा हूं मैं आपको, पूरा खेलना सिखा रहा हूं, यहां कोई जादू थोड़ी चल रहा है कि यार सर नौ का ही मल्टीपल लगा रहे, सर कुछ नहीं कर रहे, सर आई वही रहे। एक ही संख्या बता दो जिसमें पैंतीस का अंतर हो और वो डिजिट इंटरचेंज करने पर बन रहा हो, मैं मान जाऊंगा फिर। बताओ, पॉसिबल ही नहीं है यार, तुम कैसी बातें करते हो, होगा ही वो नौ का गुणज ही अपने आप ही, उसमें कोई हम थोड़ी कर रहे हैं कुछ, वो तो यूनिट डिजिट वाला कॉन्सेप्ट है। आ जाओ, ठीक है, अब बहुत सोच लिया, अब यहां पर आ जाओ, इस क्वेश्चन पर आते हैं। तो सर छियानवे की बात करूं तो उनसठ हो गया, तो छियानवे को अगर उनसठ से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर कितना आएगा, उनसठ एक बार गया, रिमाइंडर वही आ रहा है, देखो तीन तीन का गैप सत्ताईस आ गया रिमाइंडर, ठीक है, रिमाइंडर सत्ताईस आ गया। फिर उसके बाद पचानवे को अगर आप उनसठ से डिवाइड कर रहे हो, क्योंकि पलटने पर उनसठ बनेगा, तो पचानवे को अगर आप उनसठ से डिवाइड कर रहे हो तो रिमाइंडर क्या आ जाएगा सर, एक बार ही जा रहा है तो जो डायरेक्ट रिमाइंडर आ रहा है वो छत्तीस आ गया। सारे शेषफल ले रहा हूं मैं। इसी तरह से चौरानवे को आप उनचास से डिवाइड करोगे तो भी कितना आ जाएगा, तो आप कह रहे होगे यार ये तो वही कंसेप्ट है सर, डिफरेंस और रिमाइंडर एक ही चीज है। हाँ अभी तक तो ऐसा ही लग रहा है, लेकिन यहां पांच नौ पड़म पैंतालीस। अब आगे चलते हैं, अगला तिरानवे। अब तिरानवे को अगर आप उनतालीस से डिवाइड करोगे तो अब मुझे बताओ क्या रिमाइंडर होगा, जल्दी बताओ, कम ऑन गाइस, अब क्या रिमाइंडर आएगा। तो अब देखो उनतालीस दूनी अठहत्तर, अठहत्तर और पांच तिरासी, अब आएगा रिमाइंडर पंद्रह। बस अब दो बार भाग जाना शुरू हो गया और यहां से पिक्चर पलट गई। मैक्सिमम रिमाइंडर आपका पैंतालीस हो सकता है। आगे भी हम देख लेते हैं, जो चौवन दे रहे हैं वो अब खुद के ही। अब बानवे में अगर आप उनतीस का डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर कितना आएगा, उनतीस, उनतीस या सत्यासी, सत्यासी और पांच, तो रिमाइंडर आएगा पांच, ठीक है। और इक्यानवे में और अगर उन्नीस का भाग देंगे तो ये कितना आ रहा है, उन्नीस, उन्नीस का भाग दे दो, उन्नीस चौक छिहत्तर, ठीक है, छिहत्तर और पांच इक्यासी, पंद्रह आ गया, ठीक है। अब आपके सामने ये पूरी की पूरी स्थिति मैंने रख दी है, पंद्रह आ गया, ठीक है भाई साहब। इसके आगे लूं क्या? अब मत लो सर, क्योंकि दो अंकों की नहीं बनेगी ना, अब मत लो। तो आपसे पूछा जा सकता है कि अंकों को पलटने पर बनी दो अंकों की संख्या को छोटी वाली से बड़ी वाली को डिवाइड करने पर मैक्सिमम रिमाइंडर पैंतालीस होगा, ठीक है, और मिनिमम रिमाइंडर पांच होगा। मेरी बात उचित तरीके से समझ में आ गई होगी, ठीक है my dear. हाँ, मजा आ रहा है, हुआ कॉन्सेप्ट क्लियर सारा का सारा। अब ये टॉप लेवल का कंटेंट है, मतलब चीजें ऐसे निकल कर आती हैं, आप देखिए बस एंजॉय करिए। अच्छा जीरो भी तो है, माफ कीजिए, अब मिनिमम रिमाइंडर जीरो भी है, लेकिन वो रिमाइंडर तो बचेगा नहीं खैर, तो इसको मिनिमम वाला क्राइटेरिया आप लो ही मत, क्योंकि वो पूरी तरह से डिविजिबल भी तो हो ही रहा है ना नाइन्टी नाइन। तो आप तो केवल यही लिख लो मैक्सिमम रिमाइंडर कितना आएगा, है ना, ठीक है डियर, कोई दिक्कत? अगर रिमाइंडर बचता है तो आपका मिनिमम पांच आएगा, रिमाइंडर बच ही नहीं रहा तो जीरो है। एक बच्चा कह रहा है सर नवासी ले सकते हैं, नवासी आ तो गया, नवासी कहां से लोगे नवासी आप भाई? अट्ठानवे को पलटने पर नवासी बन तो रहा है। अब तो फिर भाई मैंने सबसे मैक्सिमम से ले लिया, अब कोई ऐसी ऐसी संख्या आप मिलेगी नहीं आपको, आप ढूंढ लो पूरे उसमें, ठीक है। चलिए आइए अगला देखिए। अगर आपसे बोला जा रहा है टू डिजिट नंबर के डिजिट इंटरचेंज करने पर बनी संख्या को ओरिजिनल नंबर में ऐड किया जाता है तो बताइए कितनी संख्याएं परफेक्ट स्क्वायर बन सकती हैं, यानी कि पूर्ण वर्ग बनेंगी, कितनी संख्याएं होंगी बताओ। और जो बच्चे ntpc cbt two दे रहे हैं वो बुक से प्रैक्टिस करके जाना कम से कम एक बार तो, जिन्होंने नहीं ली है वो अमेज़न पे मिल जाएगी N T P C C B T two book by Sahil sir, उससे प्रैक्टिस जरूर करके जाना एक बार ही, ठीक है। अब इसका जवाब आप मुझे दे सकते हो तो दे दो। बोले सर कैसे दूं? मैंने कहा यार आपको बोला गया है कि योग कर दो, योग तो ग्यारह का मल्टीपल आता है सर, हाँ, तो ऐसी कितनी संख्याएं संभव हैं जो कि क्या हो, एक परफेक्ट स्क्वायर हो। अगर आप संख्याओं को परफेक्ट स्क्वायर के तौर पर देखते हो तो आप ये बताइए, आपको पता होना चाहिए ना कि x plus Y का जो मान होगा वह ग्यारह होना चाहिए। क्यों? अरे ग्यारह होगा भाई तभी तो आप एक परफेक्ट स्क्वायर बता पाओगे, क्योंकि ग्यारह का मल्टीपल तो है। तो x plus Y ग्यारह होने के लिए क्या क्या कर सकते हो आप? नौ और दो, आठ और तीन, सात और चार, छह और पांच। बाकी तो बस वही कहानी है, उल्टा उल्टा लेने की जरूरत है नहीं, ठीक है। हम्म देखो देखो, तो अब आप ये कहोगे सर कि ऐसी कितनी संख्याएं संभव हैं बता दो, तो ओरिजिनल नंबर आपको बतानी है। आपने बताया कि भाई यार आप ऐसे ले लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आपका जो राइट आंसर आ गया वो आ गया एक दो तीन और एक चार। तो इस तरह की आपकी कितनी संख्याएं संभव हो गई, चार हो गई। सर पहले वाले में सत्ताईस भी तो हो सकता हो सकता है क्या? सो, क्या कह रहे हो, क्लियर लिखो, ऐसे समझ में नहीं आएगा ना।
हाँ भाई, जिनका योग आपका ग्यारह होना चाहिए वो आपका आ, मान रख लेंगे, और क्या, दो अंकों की संख्या है, और ऐसी कितनी दो अंकों की संख्या होंगी अगर परफेक्ट स्क्वायर बनाना है तो आपके सामने है। ठीक है, तो परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा बस, ठीक है ना, अंकों का योग के हिसाब से। रिपीट कैसे लोगे फिर, ओरिजिनल नंबर नहीं होगी ना वो। ओरिजिनल नंबर अगर मैं काउंट कर रहा हूं वो अब ऑप्शन के ऊपर भी डिपेंड करेगा कि ओरिजिनल नंबर बोल रहा है टोटल बोल रहा है। तो चार आपके ओरिजिनल नंबर संभव है जो कि ये रही। परफेक्ट स्क्वायर कैसे बनेगा सर? देखा गया ना, ऐड किया जाता है तो कितनी संख्या परफेक्ट परफेक्ट स्क्वायर बनाएंगी, तो अंकों का योग यहाँ ग्यारह होना चाहिए तभी जाके वो परफेक्ट स्क्वायर बनेगा उनका सम। जैसे कि भाई गुणा करने पर एक सौ इक्कीस आना चाहिए, आ रहा है, उनको जोड़ेंगे तो आपका अपने आप बन रहा है। ठीक है। हम्म सर दो डिजिट का ये दो डिजिट का क्वेश्चन आता है। ठीक है, स्क्वायर कैसे बना बना ना, x plus Y अंकों का योग जो है वो, ये इस अंकों का योग जो है वो पूर्ण वर्ग होना चाहिए। ऐड किया जाता है तो अंकों का योग क्या होना चाहिए, पूर्ण वर्ग होना चाहिए, जो सम है। जैसे कि मान लो बानवे है और उनतीस है, आप इनको जोड़ो एक सौ इक्कीस आएगा। तिरासी है, अड़तीस है, आप इनको जोड़ो एक सौ इक्कीस आएगा। तो एक सौ इक्कीस क्यों आ रहा है पता है क्या? क्योंकि आपने अंकों का योग परफेक्ट स्क्वायर होना चाहिए तभी आप आ रहा है। ठीक है, क्लियर है? हाँ ऐसे क्लियर है ना। आप देख लो, चाहे चौहत्तर है और सैंतालीस है तो भी एक सौ इक्कीस आ रहा है। तो आप ये कहोगे सर आठ लो, आठ में नहीं ले पाऊंगा ना, रीजन आपके क्वेश्चन के ऊपर भी डिपेंड कर सकता है। अभी यहां मैं चार आंसर दे रहा हूं इसलिए, ठीक है, क्योंकि आप देख रहे हो कि जब जोड़ोगे तो सैंतालीस और चौहत्तर जोड़ दोगे तो सेम चीज ही तो आ गई वो, तो मतलब नहीं है उसका। दस नहीं हो सकता, दस नहीं ले सकते आप किसी भी अंक को, है ना, क्योंकि वो दो अंकों का रहेगा। ठीक है, आइए एक बच्चा कह रहा है सत्ताईस और बहत्तर भी तो ले सकते हैं, भाई उससे फर्क क्या पड़ता है, अंकों का गैप पांच आ रहा है ना, तो ये आ रहा, देखो जो आप चाह रहे हो वो आपकी इच्छा यहां पूरी हो जाएगी। ठीक है, चलिए अब आगे हम क्वेश्चन लगाते हैं इसके भी। आप अब क्वेश्चन तो क्या, अभी तीन डिजिट वाला भी देख लेते हैं। एक मैंने थ्री डिजिट का क्वेश्चन भी आपको करवाया था। अगर मान लो थ्री डिजिट नंबर है तो थ्री डिजिट नंबर को लिखना जरा, तो three digit number X Y Z है, इसको अगर आप लिखोगे तो ये हो गया हंड्रेड एक्स दस वाई प्लस जेड। अंकों को पलट दिया तो क्या हो गया जेड वाई एक्स, तो हंड्रेड जेड प्लस दस वाई प्लस एक्स। अच्छा ये बताओ इनको अगर ऐड कर रहे हो, ऐड करने पर क्या बन रहा है, तो ये बन रहा है सर एक सौ एक एक्स बीस वाई और एक सौ एक जेड। ठीक है, और इनको घटाने पर क्या बन रहा है, जब इनको आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये हो रहा है sir ninety nine X minus Z. तो ये इंपॉर्टेंट है कि घटाने पर जो मल्टीपल आएगा वह शुरू के दोनों जो अंक होंगे उसका निन्यानवेवां गुणज होगा, नाइनटी नाइनवां। ठीक है, चलिए अब चलते हैं क्वेश्चन निपटाते हैं, अच्छा लगेगा क्वेश्चन करके, थोड़ा और क्लैरिटी आ पाएगी आपके दिमाग में। ये लीजिए पहला प्रश्न, आज आपका यही होमवर्क भी है और आज शाम को पांच बजे ट्रिग्नोमेट्री पढ़ाऊंगा, तीन बजे कैच the math जरूर लगाया करो, जरूर मतलब जरूर लगाया करो तीन बजे कैच the math, तभी मजा आएगा आप लोगों को। अब देखो ये क्वेश्चंस आज आपके एक तरीके से होमवर्क भी है कि दो संख्याओं का योग आपका तीन है, उनके, अब ये नॉर्मल क्वेश्चन है ना, मतलब नॉर्मल जो बनते हैं, दो संख्याओं का जो योग है वो तीन है, उनके वर्गों का योग आपको दे रखा है बारह, तो गुणनफल क्या होगा, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगा सकते हो क्या? हाँ, ये सारे आपको आज बनाकर लाने हैं प्रश्न, क्योंकि number system में ये महत्वपूर्ण चीज मैं आपको बता रहा हूं। तो अब आपको ये निकालना है, तो तीन का स्क्वायर नौ, ये हो गया बारह प्लस टू ए बी, तो ये हो गया माइनस का तीन बटे दो, ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर आ गया। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, तो भाई आप खींच के लाइक वाइक कर दीजिए। अब ये होमवर्क आप करके लाना। अब ये तो हो गया नॉर्मल, वह सबसे बड़ी संख्या, अब ये शेषफल प्राप्त होता है, हाँ डिविजिबिलिटी वाले हैं, सक्सेसिव डिवीजन वाले, ये बना लेना। ठीक है, अब देखो यहां से क्वेश्चन शुरू हुए हैं अपने, ये भी सक्सेसिव वाला हो गया, ये आ गया। दो अंकों की संख्या और उसके अंकों को पलटने पर बनी संख्या का योग छियासठ है, तो बताओ अंकों का योग क्या होगा। दो अंकों की संख्या उनके पलटने पर बने योग एक सौ इक्कीस है, तो ग्यारह का मल्टीपल जा रहा है, देख लो आप, तो इसका आंसर ग्यारह आ जाएगा, इसका आंसर छह आ जाएगा, तुरंत आंसर आएगा। ठीक है, अंतर नौ है तो संख्या के अंकों का अंतर कितना होगा, एक होगा।
ऐसे ही आंसर आ जाएंगे। मतलब इतना आसान है ना। अब इनको आज बनाकर लाना, आपको मैं कल सारे ये प्रश्न कराऊंगा, ठीक है my dear. साढ़े बारह बजे अभी ये होगा group d का, रेगुलर आना है भैया, पच्चीस में से पच्चीस लाना है तो पेपर तीस। शनिवार को सुबह ग्यारह बजे सीबीटी टू के लिए प्रीवियस ईयर पेपर कराने वाला हूं, सब लोग तैयार रहना। सीबीटी टू का प्रीवियस ईयर पेपर शनिवार की सुबह ग्यारह बजे यहाँ पर मतलब wifistudy पर होगा, ठीक है। तीन बजे कैच the math जरूर लगाया करो Unacademy पर, ये जरूर लगाना है, चाहे आप किसी भी एग्जाम को फोड़ना चाहते हो ये लगाओ। सुबह नौ बजे अलजेब्रा चल रहा है, टॉपिक वाइज पीडीएफ और लिंक दोनों ही Telegram math by Sahil sir पर मिल जाती है। ये आपका टाइम टेबल है, नौ बजे, ग्यारह बजे, साढ़े बारह, दो बजे और तीन बजे। साहिल टेन कोड लगाकर आपको जुड़ना है मेरे साथ BANK, SSC सबके लिए, ठीक है my dear. आपको SSC एग्जाम पर जाना है, गेट सब्सक्रिप्शन पर जाना है, चौबीस मंथ का सब्सक्रिप्शन लेना है और Sahil ten as a code लगा देना है। जैसे ही लगाओगे आपको क्लिक कर देना, अपना काम हो जाएगा। यहाँ पर raise and ask a doubt feature, सारे फीचर मिलेंगे। इनअप्रोप्रिएट कंटेंट के लिए आप रिपोर्ट एंड कर सकते हैं, ठीक है। चलो मजा आ गया होगा, उम्मीद करता हूं। इसी तरह से आप बस सेशन का आनंद उठाइए और साढ़े बारह बजे जरूर जुड़िए। इस बार का कॉम्बैट मैं बना रहा हूं तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा उस कॉम्बैट से, ठीक है। तो आप उस इस बार कॉम्बैट भी दीजिएगा, तीस तारीख को जो होगा मेगा कॉम्बैट, ठीक है। तो टेक केयर, ओके बाय, मिलता हूं आपसे, अच्छा लगेगा आपको, रेगुलर पढ़ते रहिए आप। Bye bye, love you all.